मनुवादी लोग आए दिन ये साजिश रचते रहते हैं कि कैसे दलीतों और पिछडों को फिर से उस दोर में पहुचा दिया जाए जहां दुस्ट मनु का कानून लागू था दलीतों और पिछडों को पढ़ने लिखने से लेकर उन्हें नोक्रिया हासिल करने से रोपने तक पूरी की पूरी मनुवादी व्यवस्ता एक्टिव हो जाती है देश की उनिवर्सिटीज में दलित आदिवासी और पिछडों के पड़े लिखे नोजवान प्रोफेसर्स के पदों तक ना पहुँच सके इसके लिए तरह तरह के अथखंडे अपनाए जाते हैं ताज़ा खबर ये है कि उनिवर्सिटीज में 200 पॉइंट रोस्टर लागू करने पर सरकार द्वारा जो SLP दायर की गई थी उसे सुप्रीम कोट में खारिज कर दिया है ऐसे में अब ये साफ हो गया है कि 5 मार्ज 2018 का UGC का लेटर ही मान्य होगा यानि डिपार्टमेंट वाइस 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम को फिर से लागू किया जाएगा सरकार ने अध्यादेश लानी की बात कहकर धुखा दे दिया और कोट ने इसके खिलाफ फैसला सुना दिया ऐसे में लंबे संगर्ष के बाद उत्सिक्षा में हासिल सन्वैधानी का रक्षन कमो बेश खत्म हो गया है एक बार फिर से मनुवाद जीत गया है आप पहले ये समझे कि रोस्टर सिस्टम होता क्या है दरसल रोस्टर पद किस्थिती यानि position बताने का formula होता है रोस्टर से ही ये तैब होता है कि जितने पदों पर भरतिया निकली है उन में से कितने पद आरक्षित होंगे और कितने अनारक्षित जिसे किसी युनिवर्सिटी या विभाग में साथ पदों पर भरती निकली हो तो रोस्टर से ही ये तै होगा कि कितने पद अन्रिजव्ट यनि जन्रल होंगे और कितने पदों पर OBC और SCST वर्ग की भरती होगी जो लोग आरक्षन की मलाई खाने का रोना रोते हैं वो समझ लें कि 1997 से पहले सिक्षा में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने में आरक्षन लागू नहीं था 2 जोलाई 1997 में जब उच्छिक्षा में असिस्टन्ट प्रोफेसर बनने के लिए SC और ST के लिए आरक्षन का प्रावधन आया तो सभी अंड्रिजव्ड पदों में आरक्षित पदों के निर्धारन के लिए सबसे पहले 40 पॉइंट रोस्टर सिस्टम बनाये गया इस रोस्टर में कुल 40 पद में 15% SC और 7.5 फीस दी ST के लिए पद निर्धारन की विवस्था को ही 40 पॉइंट रोस्टर कहा गया लेकिन इसे भी कोर्ट ने बाद में रद कर दिया 2007 में जब उच्छिक्षा में OBCI रक्षन लागू हुआ तो 200 पॉइंट रोस्टर सिस्टम बनाया गया पोस्ट बेस्ट रोस्टर में संस्थान को एक इकाई मानने से संख्या अधिक होने पर 200 पॉइंट रोस्टर सिस्टम बनाया गया 200 होने के पीछे का कारण 7.5 फीस दी ST आरक्षन को 15% के round figure में करने के लिए base को 100 से दुगना करके 200 किया गया यानि अनुपातिक आधार पग 200 पद होने पर 7.5% के लिए पदों का निर्धारन आया कि प्रतेख 14 पद S.T. को जाने से 200 पदों में 7.5% के मुताबिक पद मिल जाएंगे इसी प्रकार प्रतेख 7.5% को मिलेगा जिससे 200 पद पूरे होने से S.T. को निर्धारिक 15% आरक्षन मिल जाएगा और प्रतेख 14 पद को OBC को देते हुए 200 पद पूरे होने पर OBC को 27% आरक्षन मिल सकेगा यहां तक तो ठीक था लेकिन BHU के एक शोद शात्र की पहल पर इलहबाद हाई कोट की एकल बेंच नहीं फैसला सुनाया कि युनिवर्सिटी या कॉलेज में विभागवार रोस्टर लागू होगा जिसे 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम भी कहा गया इसके बाद 5 मार्च 2018 को युजीसी ने एक पत्र जारी कर कह दिया कि अब 200 पॉइंट रोस्टर की जगे 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम लागू होगा अब जरह ये समझी कि ये 13 पॉइंट रोस्टर सिस्टम क्या है अगर तेरा पॉइंट रोस्टर सिस्टम लागू होगा तो रोस्टर करम और पदों के आरक्षन की रोस्टर सूची इस प्रकार होगी पहला पद अन्रिजब्ध होगा, दूसरा पद भी अन्रिजब्ध होगा और तीसरा पद भी अन्रिजब्ध होगा इसके बाद चोते पद पर OBC का नमबर आएगा लेकिन पाँचवा पद फिर से Undreserved हो जाएगा छटा पद भी Undreserved होगा इसके बाद सात्वे पद पर सेड्यूल कास्ट के Candidate का नमबर आएगा इसके बाद आठवा पद OBC Candidate के लिए रक्षित होगा लेकिन 9 पद फिर से unreserved हो जाएगा इसके बाद 10 पद और 11 पद भी unreserved होगा इसके बाद 12 पद पर OBC candidate का नमबर आएगा लेकिन 13 पद फिर से unreserved हो जाएगा 14 पद पर schedule cast के candidate का नमबर आएगा यानि seven cast के candidate को तभी नोकरी मिलेगी जब एक साथ 14 वेकेंसी किसी पोस्ट पर निकलेगी अब जरा department wise roster system का खेल समझे यदि किसी नए college या department में सिर्फ 3 पद ही होंगे तो 3 पद इस roster system के इसाब से unreserved होंगे ये खेल सबसे खतरनाक है क्योंकि इसमें department wise roster बनाने से हमेशे के लिए असानी हो जाएगी कि हर विभाग में 3 या 3 से कम पदो को ही विज्यापित किया जाए इस हिसाब से आरक्षत पदो का नमबर तो कभी आएगा ही नहीं department wise roster का दूसरा खेल समझे यदि किसी विभाग में कुल 15 पद स्वीकर्थ होंगे तब जाकर वित्रन कुछ इस प्रकार होगा एक पद ST को मिलेगा दो पद SC को मिलेंगे तीन पद OBC को मिलेंगे और नो पद unreserved category के हिस्से में चले जाएंगे इस हिसाब से 15 में से सिर्फ 6 पद आरक्षित होंगे यानि आरक्षन सिर्फ 40% लागू होगा यानि समवेधानी का आरक्षन तो कभी लागू हो ही नहीं पाएगा अब इस विभागवार roster का तीसरा और सबसे खतरनाग खिल देखिए माना कि कुराने हिंदी विभाग में कुल 11 पद सुईकरत है जिन में से 8 पदों पर आरक्षन लागू होने से पहले ही नियुक्तिया हो चुकी है तो ये सबी सवर्ण यहां पढ़ा रहे है अब आरक्षन लागू किया गया तो इन 8 में से 4 और 8 पद OBC को और 7 पद सेड्यूल कास्ट को जाएगा जिसके पहले से ही कोई सवर्ण पढ़ा रहा है नियम के इसाब से ये 3 पद शोटफोल में जाएंगे और अगली नोक्रियों के विज्यापन में 9 और 10 और 11 तीनो पद शोटफोल को पूरा करेंगे लेकिन देश के हर विश्वे ध्याले में मनुवागियों ने शोटफोल को लागू ही नहीं किया और ये नियम बना दिया गया कि 4, 7 और 8 पद पर जो सवर्ण काम कर रहे हैं जब वो रिटायर हो जाएंगे तब जाकर इन पर अरक्षित वर्ग की कोटे की नियुक्ति होंगी यानि शोटफोल लागू ना करके सीधे सीधे हजारों अरक्षित पदों पर सवर्णों को बिठा दिया गया अन्तिम साजिश ये है कि किसी युनिवर्सिटी या कॉलेज में अगर 1997 के बाद से SCST और 2007 के बाद से OBC की कोई लियुक्ति नहीं हुई है और पहली बार अगर 2019 में विग्या पनाया है तो इस बीच के पदों में जो बैकलोंग होगा उसे पहले भरा जाएगा लेकिन जब रोस्टर ही डिपार्टमेंट वाइस बनेगा तो ना तो शोटफोल लागू होगा और ना ही बैकलोंग भरा जाएगा यानि मनुवादियों ने मिलकर ये साजिश रची है कि दलितों, आदिवासियों और पिच्छरों के बच्चों को इसी युनिवर्सिटी में टीचर बनने से रोक दिया जाए वहीं दूसरी तरफ सवरणों के लिए आर्थिक अधार पर दस फीसदी आरक्षन देने के लिए मनुवादियों ने समविधान ही बदल डाला शीत कालिन सत्र के आखरी चंद घंटों में बिलपास हो गया और चंद दिनों में ही राष्टपती ने कानून को मन्जूरी दे दी महज 48 घंटों में गुजरात सरकार ने अरक्षन लागू भी कर दिया लेकिन SCST और OBC को मिले समविधानिक आरक्षन को लागू होने में सानों लग गए आधा अधूरा आरक्षन लागू हुआ भी तो उसे मनुवादियों ने मुकर्मे बाजी में उल्जा दिया 85 फीस्दी अबादी के हक को मारने के लिए कितना बड़ा खिल चल रहा है ये वक्त रहते आपको समझना होगा आप देख रहे हैं दशोद्र भूजन समाज से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए सबस्क्राइब करें हमारा चैनल और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे तमाम वीडियो की जानकरी सबसे पहले आप तक पहुँच सके